देश के सभी शिक्षा संस्थानों की हर क्लास में एक स्टूडेंट को तंबाकू मॉनिटर बनाया जाएगा। यही नहीं, जो संस्थान टोबैको कंट्रोल पर अच्छा काम करेगा उस संस्थान को ट्रॉफी इंस्टीट्यूट का दर्जा मिलेगा। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश के सभी सरकारी और निजी निजी स्कूल कॉलेज में स्टूडेंट में धूम्रपान की लत छुड़ाने के लिए कई तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। हर संस्थान में संभव हो तो हर क्लास में एक एक स्टूडेंट को मॉनिटर बनाने का निर्णय लिया गया है। मॉनिटर का काम यह देखना होगा कि क्लास में किसी भी तरह से कोई छात्र किसी भी तरह का धूम्रपान ना करें। यदि किसी स्टूडेंट को शिकायत हो तो मॉनिटर से कर सके। मानव संसाधन विकास मंत्रालय और राज्यों से राय लेने के बाद यह दिशा निर्देश तैयार किए गए हैं। देश के नए स्वास्थ्य मंत्री ने 31 मई को वर्ल्ड नो टोबैको डे पर यह गाइडलाइन जारी की। साल में दो बार शिक्षण संस्थाओं को अपना सेल्फ असेसमेंट करना होगा। इसमें वो इसमें वह 100 मार्क्स में अपने आप को आंक सकेंगे। यह मार्क्स इस आधार पर तय होंगे कि नो टोबैको के लिए क्या-क्या कार्यक्रम किए गए, मसलन जागरूकता कार्यक्रम, वाद विवाद प्रतियोगिता, नुक्कड़ नाटक, संवाद आदि। यदि कोई संस्थान 100 में से 90 नंबर लाता है तो उस संस्थान को सरकार की ओर से tobacco free graduation institute trophy का दर्जा दिया जाएगा। इसके बाद इंस्टीट्यूट अपने संस्थान के आगे ट्रॉफी संस्थान लिख सकता है। आमतौर पर तंबाकू को मुंह और गले के कैंसर के लिए जिम्मेदार समझा जाता है, लेकिन गुटखा और सिगरेट के शौकीनों को जान लेना चाहिए कि उनकी यह लत उन्हें दिल की बीमारी की ओर तेजी से ढकेल सकती है। चिकित्सकों का मानना है कि तंबाकू चबाने वालों को मुंह के कैंसर की संभावना तो हर समय होती है, साथ ही दिल का दौरा पड़ने का खतरा भी बढ़ जाता है।